दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। भारत समाचार के माध्यम से यहाँ पर ट्विटर हैंडल पर एक घंटे पहले एक ट्वीट करके ये जानकारी दी गई थी कि मुख्यमंत्री आवास पर बैठक का सिलसिला शुरू, राज्य शिक्षा आयोग के गठन को लेकर के बैठक शुरू। इस बात को लेकर के ये उम्मीद लगाई जा रही थी कि एक दो दिन में आयोग का गठन हो जाएगा। यहाँ पर मुख्यमंत्री अधिकारियों के साथ बैठक कर रहे हैं। सरकार नए साल में शिक्षा प्रणाली को बनाएगी स्मार्ट, नई तकनीकों की मदद से शिक्षा प्रणाली को स्मार्ट बनाने की बात कही गई थी। इसके अलावा इसको जब आप थोड़ा सा और देखेंगे तो यहाँ पर राज्य की शिक्षा प्रणाली को स्मार्ट बनाने की बात कही गई, प्रत्येक स्कूल को टैबलेट देने की बात कही गई। ये मीटिंग होने के बाद अभी कुछ ही समय पहले एक और ट्वीट किया गया है, यानी मीटिंग में किन किन चीज़ों पर जोर दिया गया है इसकी भी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। यहाँ पर देखिएगा, 12 मिनट पहले ट्वीट करके जानकारी दी गई है जिसमें cmyogiadityanath ने अफसरों को निर्देश दिए हैं। यूपी में शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन को लेकर के निर्देश दिए गए हैं। जल्द ही शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होगा। उम्मीद ये लगाई जा रही थी कि अगर आज मीटिंग होगी तो जल्द का मतलब 3-4 दिन में हो जाएगा, बट अभी ये जल्द कितने दिनों में होगा इसकी कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। लेकिन ये जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनेगा इस पर काफ़ी ज़्यादा लोड हो जाएगा, क्योंकि इनका जो कहना है वो यहाँ पर लिखा है कि एक ही आयोग से सभी शिक्षकों का चयन होगा। इसमें बेसिक भी आ जाएंगे, माध्यमिक भी आ जाएंगे और उच्च कॉलेज आ जाएंगे। इसके साथ ही साथ इसमें प्राविधिक कॉलेजों की भी बात इसमें कही गई, अशासकीय सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक, और यहाँ पर एक जिम्मेदारी और दी दी गई है कि नया आयोग ही अब कराएगा आपकी यूपी टेट की परीक्षा, ये भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। लेकिन नई शिक्षक भर्ती को लेकर के अभी भी कोई भी बयान या कोई भी कमिटमेंट इनके द्वारा नहीं की गई है, है ना। यहाँ पर कुछ लोगों की आप प्रतिक्रिया भी देख सकते हैं, जैसे पेट करा के लंका लगा रखी है, घोषणा करने में उस्ताद हो, ठीक है। तो ये खबर अभी भी आपको पहुंचाई इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा लखनऊ से एक और खबर प्रकाशित की गई है संजोग मिश्र के द्वारा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, सवा लाख पद खाली, नई भर्ती को कोर्ट पहुंचे अभ्यर्थी। परिषदीय स्कूलों में शिक्षकों के सवा लाख से अधिक पद खाली और 4 साल से कोई शिक्षक भर्ती नहीं आने पर बेरोजगारों ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। 2015 बैच में बीटीसी करने वाले जौनपुर के इंदुबाल तिवारी व एक अन्य की ओर से याचिका दायर की गई, जिसमें कहा गया कि आरटी एक्ट के तहत स्कूलों में शिक्षकों से 10 शिक्षकों के जो पद हैं 10% से अधिक पद रिक्त नहीं होने की व्यवस्था दी गई है, लेकिन 2018 के बाद शिक्षक भर्ती नहीं आने के कारण 25% से अधिक पद खाली हैं। यहाँ पर गोरखपुर जिले का एग्जाम्पल भी दिया गया है। गौरतलब है कि बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह की ओर से विधानसभा में एक सवाल के जवाब में कहा गया था कि परिषदीय विद्यालयों में शिक्षकों के इतने पद सृजित हैं और कार्यरत संख्या इतनी है, यानी लगभग एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ नब्बे पद खाली हैं। यहाँ पर आप डेटा देख पा रहे होंगे, नियमित शिक्षकों के कितने पद हैं और कितने पद अभी कार्यरत हैं और कितने पद खाली हैं। तो खाली पदों का जो ब्यौरा निकला है वो है एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ नब्बे। तो अभी तो भर्ती की अगर हम बात करें, अभी तो इनका जोर है कि पहले ये यूपी टेट का परीक्षा कराएंगे, उससे पहले आपका जो है अगर नया आयोग गठित होगा तो सबसे पहले उस पर जिम्मेदारी है पेंडिंग काम निपटाने की, जैसे कि आपकी टीजीटी पीजीटी की परीक्षा होनी है, जूनियर एडेट की जो परीक्षा हुई थी उसकी अभी नियुक्ति पत्र नहीं बट पाए हैं, उनका फाइनल रिजल्ट अभी नहीं आ पाया है, तो ये सब काम है। और यहाँ पर ये जो मामला हाई कोर्ट में गया है, तीन मई को इसकी अगली सुनवाई होगी। देखते हैं इस पर कोर्ट का क्या रुख होता है। जैसे ही कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी हम आपको अपडेट करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके रखिएगा।